Blogs को बनाने का, मेंटेन करने का और रेगुलरली पोस्ट करने का एक मकसद पैसे कमाना भी होता है। लेकिन ये पैसे किस तरीके से कमाए जाते हैं? कैसे आप Blogger dot com को इंटीग्रेट कर सकते हैं किसी ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ कि जो एड्स चलाए आपकी ब्लॉग्स के दरमियान और आप उसके थ्रू पैसे कमाएं। आइए ज़रा थोड़ी सी ब्रीफली नज़र डालते हैं Blogger dot com की एक बहुत ही पावरफुल ऑप्शन पे। अब Blogger dot com allows you कि आप अपने ब्लॉग को इंटीग्रेट कर सके गूगल एडसेंस के अकाउंट के साथ। अभी गूगल एडसेंस क्या चीज़ है? Google AdSense basically is a platform कि जिसके थ्रू गूगल आपसे परमिशन लेता है कि भाई मैं पब्लिशर्स की एडवर्टाइजमेंट आपकी वेबसाइट या आपके ब्लॉग के ऊपर पब्लिश करना चाहता हूँ। अब जब भी कोई ऐसी एडवर्टाइजमेंट आपके ब्लॉग के दरमियान पोस्ट हो रही है तो कोई भी यूज़र उसके ऊपर क्लिक करेगा और जैसे ही यूज़र उस पर क्लिक करेगा तो आपको उस क्लिक के पैसे मिल जाएंगे और आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। कई ऐसी दुनिया की बड़ी वेबसाइट्स हैं टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्पेसिफिकली कि जो महीने का लाखों करोड़ों रुपए गूगल एडसेंस अकाउंट के थ्रू कमा रहे हैं। और करते क्या हैं, वो जस्ट एक अच्छा इंटरेस्टिंग कंटेंट पोस्ट करते हैं Blogger dot com पे या अपनी वेबसाइट के ऊपर और गूगल एडसेंस को अथॉरिटी दे देते हैं कि आप हमारी वेबसाइट के इस पर्टिकुलर आर्टिकल के दरमियान में या राइट साइड या लेफ़्ट साइड के ऊपर अपनी एड्स को चलाएं। और जब वो एड्स चलती हैं और लोग उस पर क्लिक करते हैं तो automatically that website starts earning money. ये कमाई का और अर्निंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छा तरीका भी है और गूगल एडसेंस को आपने डिटेल में अपने तौर के ऊपर सीखना भी है। इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर मैं आपको ब्रीफली बताऊंगा कि Blogger dot com में किस जगह से आप गूगल एडसेंस के ऑप्शन को एक्सेस कर सकते हैं और हम जेनेरिकली गूगल एडसेंस के इंटरफेस को भी देखेंगे। तो आइए चलते हैं Blogger dot com में वापस। Blogger डॉट कॉम के मेन इंटरफेस पे लेफ्ट साइड पे अगर आप देखें तो अर्निंग्स का बटन आपको नज़र आएगा। बड़ा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से Blogger डॉट कॉम ने गूगल एडसेंस की इंटीग्रेशन को बनाया है। अब जब अगर आपका ब्लॉग नया है, जिस तरह मैंने नया अभी क्रिएट किया है, तो आपको यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई नज़र आएगी, जिस तरह मुझे यहाँ turn your passion into profit लिखा हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद how to qualify for AdSense का बटन आ रहा है। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो it will take me to F A Qs page of Google AdSense. अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट पेज है जिसको आपने अपने तौर के ऊपर गौर से पढ़ना है और देखना है कि इसके ऊपर क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है। Basically Google is trying to tell you है कि वो आपके गूगल एडसेंस अकाउंट को इंटीग्रेट करने के लिए Blogger डॉट कॉम के साथ आ, कुछ इन्फॉर्मेशन है जो उसको दरकार है। आ, वो एक रिव्यू प्रोसेस से गुजरेगा और रिव्यू प्रोसेस से गुजरने के बाद you will become eligible in order to earn money through AdSense. यहाँ आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन में चीज़ लिखी हुई नज़र आएगी कि क्या आपकी वेबसाइट एक्टिव है पिछले छः महीनों से।
और अगर आपने नया ब्लॉग या नई वेबसाइट अभी बनाई है जो छः महीने पुरानी नहीं है, तो चांसेस are कि probably Google AdSense will ask you कि आप अपनी छः महीने तक अपनी वेबसाइट के ऊपर एक्टिविटी करें और उसके बाद they will add your account with Google AdSense। अगर मैं स्क्रॉल डाउन करूं तो यहाँ make money with your blog की एक ऑप्शन आ रही है। जब मैं उस पर क्लिक करूँगा तो क्लिक करने के बाद एक और एफ ए क्यू का पेज खुल जाएगा और इसके ऊपर बड़ी डिटेल के अंदर Blogger dot com के मुताबिक गूगल एडसेंस जो है वो मुझे बता रहा है किस तरीके से गूगल एडसेंस को उसके साथ इंटीग्रेट करना है, कैसे एड्स अपनी पोस्ट के दरमियान दिखानी है और बाकी तमाम इन्फॉर्मेशन जो इम्पोर्टेंट है गूगल एडसेंस रिलेटेड वो सारी की सारी स्टेप बाय स्टेप और आसान तरीके में यहाँ आपके सामने शो हो रही है। तो यहाँ अगर आपका अकाउंट नया है तो गूगल एडसेंस के साथ इंटीग्रेट करने के लिए you will actually have to go through certain terms and condition, और जब आप इंफॉर्मेशन गूगल को प्रोवाइड कर देंगे तो then it will add your Google AdSense account with Blogger dot com. Google AdSense account में जाने के लिए you just simply type Google AdSense on the top in the search bar और लिखने के बाद आप लॉगिन कीजिए गूगल एडसेंस अकाउंट में। अब यहाँ फॉर एग्जांपल मैं अगर अपना अकाउंट यूज़ करूँ और साइन इन का राइट साइड टॉप पे बटन क्लिक करूँ तो देखते हैं कि हमारे सामने क्या ऑप्शंस आती हैं। अब अगर आपका ब्लॉग जो है वो थोड़ा पुराना है तो जब आप अर्निंग के बटन पे क्लिक करेंगे तो maybe you will see a page just like this, कि जिसके ऊपर इंफॉर्मेशन थोड़ी सी डिफरेंट दिखाई जा रही है। फॉर एग्जांपल जो नया ब्लॉग है उस पर वो कह रहा है कि how to qualify for AdSense। जो मेरा पुराना ब्लॉग है उसके ऊपर मुझे वो बता रहा है कि you can sign up for AdSense straight away। तो once I click on the sign up button it will take me to the Google AdSense interface या गूगल एडसेंस प्लेटफॉर्म, कि जहां मैं लॉगिन करने के बाद आ, अपनी वेबसाइट को अटैच कर सकता हूं गूगल एडसेंस अकाउंट के साथ। और यहाँ अगर मैं अपने अकाउंट को सिलेक्ट करूँ और सिलेक्ट करने के बाद लॉगिन करने की कोशिश करूँ तो then Google AdSense will give me an option, it will ask me कि what is your website, और यहाँ ऑटोमेटिकली मेरी जो ब्लॉग है uh, उसका एड्रेस यहाँ लिखा हुआ आ रहा है। Once I click on accept association then the process of adding AdSense with Blogger dot com it will start. अब ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, काफ़ी सिंपल टू अंडरस्टैंड है, लेकिन Blogger dot com को गूगल एडसेंस के साथ इंटीग्रेट करने के लिए यही चंद स्टेप्स हैं कि जिसको आपको समझने की ज़रूरत है। कभी कभार ये भी होता है कि कुछ ब्लॉग को बनाए हुए आपको पंद्रह दिन हुए, लेकिन आप उसको रेगुलरली अपडेट कर रहे हैं और गूगल आपको अलाउ कर देता है कि जी हम आपके एडसेंस अकाउंट जो है उसको इसके साथ अटैच कर देंगे so that you can start earning money। लेकिन डिफरेंट कंडीशंस हैं, मैनुअल रिव्यू है और हर अकाउंट का जो रिव्यू है वो डिफरेंट तरीके से गूगल करता है। तो मेरी आपको सजेशन है कि अपने ब्लॉग को मेंटेन करें, स्टार्ट करें and start having good readers on your blog, और उसके बाद गूगल एडसेंस के अकाउंट के लिए अप्लाई करें और उसको इंटीग्रेट करें अपने Blogger dot com account के साथ।